सूपरभाद बच्चों, आपका हिंदी की कक्षा में स्वागत है बच्चों, आज हम फिर से एक बार अंगों के नाम को धोराएंगे बच्चों, पहले हम इन अंगों के नाम को पढ़ेंगे, बोलेंगे और फिर अप्यास पृस्तिका में लिखेंगे जैसे ये कौन सा अंग है? इसको पहले पढ़ो क, म, र, कमर शाबाज बच्चों, अब आप इसको अपनी अभ्यास पृस्तिका में लिखो बच्चों, अब इसको पढ़ो, ये कौन से अंका नाम लिखा है? न, य, न, न, नयान अब बोलकर इसको अपनी अभ्यास पृस्तिका में लिखो ये कौन सा अंग है? गरदन गरदन अब ये कौन सा अंग है? न आ क नाक शाबाश बच्चों इसमें कौन सी मात्रा लगी है? आ की न आ क नाक शाबाश बच्चों अब ये कौन सा अंग है? बड़ो क आ न कान शाबाश बच्चों अब अपनी अभ्यास पृस्तिका में लिखो क आ न कान कान में कौन सी मात्रा लगी है? आ की ना शाबाश अब ये कौन सा अंग है? ह आ त हाद बच्चों ह पे कौन सी मात्र लगी है आ की, शाबाज क्या बन गया ह आ थ हाथ अब अपनी अभ्यास पुस्तिका में लिखो ह आ थ हाथ शाबाज बच्चों अब इसको पढ़ो ये कौन से अंका नाम लिखा है म आ थ आ क्या बन गया मात था देखो बच्चों, इसमें मा को भी आ की अवाज आ रही है और थ को भी आ की अवाज आ रही है तो कौन सी मात्र लगी आ की, क्या बन गया मात था शाबाज बच्चों, अब आप इस अंकों के नाम को अपनी अभ्यास पुस्तिका में सुन्द सुन्द राइटिंग में लिखोगे बोल कर और लिख कर इसका अभ्यास करोगे धन्यवाद, बाबाई